Good morning, good morning all of you. How are you all? I hope you all are fine. So children, today is our Hindi class. आज है हमारी हिंदी की क्लास और आज हम फिर से एक नया व्यंजन लेके आए हैं और आज हम एक नया व्यंजन सीखेंगे। तो यह है आपकी हिंदी की बुक, पर उससे पहले हम एक बार रिवीजन कर लेते हैं जो हम व्यंजन सीख चुके हैं। ओके, सो let's start. तो बच्चों, ये हैं हमारे व्यंजन। ये तो थे हमारे स्वर और ये हैं हमारे व्यंजन। ठीक है, तो हम व्यंजन कहाँ कौन कौन से सीख चुके हैं उसका पहले हम एक बार रिवीजन कर लेते हैं। तो सबसे पहला व्यंजन आता है क। क से कबूतर, ख ख से खरगोश, ग ग से गमला, घ घ से घड़ी, ण खाली, च च से चम्मच, छ छ से छतरी, ज ज से जहाज, झ झ से झंडा, इया, इसको क्या बोलते हैं? इया, ट ट से टमाटर। तो बच्चों, हम यहाँ तक सीख चुके हैं व्यंजन और आज का हमारा नया व्यंजन है ठ। इस व्यंजन को बोला जाता है ठ। ठीक है, ठ। अब हम देखेंगे ठ से क्या क्या होता है और ठ कैसे बनाया जाता है। तो बच्चों, पेज नंबर 57 पर आज का कौन सा व्यंजन है ये? ठ। इस व्यंजन को बोला जाता है ठ व्यंजन। ठीक है, अब हम इसको देखेंगे, पढ़ेंगे। और यहाँ आप पिक्चर देख सकते हैं, यहाँ कुछ पिक्चर बनी हुई है। किस चीज़ की? ठ से ठेला। ठेला क्या होता है बच्चों? आपने देखा होगा जो सब्जी बेचते हैं ना, और जो सब्जी जिस चीज़ पे रख के लाते उसको बोला जाता है ठेला। ठ से ठेला। ठीक है, अभी और भी कुछ शब्द हैं तो उसको हम पढ़ेंगे एक बार, जो पेज नंबर 58 पर है। ठीक है, तो 58 पर यहाँ कुछ शब्द भंडार, मतलब यहाँ पर कुछ और शब्द हैं जो ठ से शुरू होते हैं। ठ से क्या होता है? ठठेरा। ठठेरे किसे बोला जाता है? ठठेरा बोला जाता है जो बर्तन बनाते हैं। ठीक है, स्टील के और एल्यूमिनियम के जो बर्तन जो बनाया बनाते हैं उनको बोला जाता है ठठेरा। ठंड, ओ विंटर है ना, अभी क्या पड़ रही है? अभी ठंड पड़ रही है ना। हम क्या करते हैं ठंड में? अपने कैप लगाते हैं, मफलर पहनते हैं, जैकेट पहनते हैं ना, सब वार्मर पहनते हैं ना हम। ठंड, ठ से ठंड। ठ से ठग। ठग किसे बोला जा, जाता है? चोर को, जो चोरी करते हैं ना, जो परेशान करते हैं लोगों को, परेशान और तो उसको हम बोला जा, बोला जाता है ठग, ठीक है? ठ से ठग ठग मतलब चोर। ये ठेला ठेला जिससे सामान को कैरी किया जाता है मतलब सामान को एक जगह से दूसरी जगह तक लेके जाया जाता है। ये भी एक ठेला होता है और जिस पे सब्ज़ी लेके आते हैं, उसको भी ठेला बोला जाता है। ठीक है बच्चों, अब हम क्या करेंगे? अभी हमने सीख लिया ठ से क्या क्या होता है। ठ से होता है ठेला, ठ से होता है ठटेरा, ठ से ठंड, ठ से ठग, है ना? अब हम क्या करेंगे? अब हम देखेंगे ठ कैसे बनाया जाता है। तो सबसे पहले ठ के लिए हमें एक, पहले एक स्टैंडिंग लाइन बनाते हैं, ठीक है? ऐसे स्टैंडिंग लाइन। फिर जैसे हमने ट से टमाटर पढ़ा था ना, ये ट लिखा था ना हमने, ऐसे ही ट से टमाटर बनाएँगे इस तरीके से हम्म ओके, ऐसे ट से टमाटर बनाएँगे और फिर यहीं से हमें ऊपर ये जो स्टैंडिंग लाइन है यहाँ पर इसको ज्वाइन कर देना है। जैसे हम सर्कल बनाते हैं ना, जैसे सर्कल बना दिया, वैसे ही हमें ठ बनाना है। पहले एक स्टैंडिंग लाइन छोटी सी, फिर उसके नीचे एक सर्कल और ऊपर एक स्लीपिंग लाइन। तो ये बन गया हमारा ठ, है ना? बहुत इजी है ना? तो सबको मज़ा भी आएगा बनाने में, ठीक है? इसी तरीके से आपको इस वाले पेज पर 58 पेज नंबर पर भी ठ लिखना है, ठीक है बच्चों? उसके बाद आपको यहाँ पर एक गतिविधि दी गई है। गतिविधि मतलब एक एक्टिविटी दी गई है। इसमें क्या करना है? ठा को पहचानो और गोला लगाओ, ठीक है? आपको ठा व्यंजन जो आज हमने पढ़ा है, इसमें हमें ठा व्यंजन को पहचानना है और उस पर सर्कल सर्कल करना है, ठीक है? जैसे अब यहाँ पर ये ठा है तो मैं इसको यहाँ पर ऐसे सर्कल कर दूँगी, है ना? ये ठा व्यंजन है, ठीक है बच्चों? तो आज हमने कौन से व्यंजन पढ़ा? ठा, ठीक है? तो ऐसे यहाँ पर भी लिखेंगे ठा। सबसे पहले एक स्टैंडिंग लाइन, फिर एक ट की तरह बनाते हुए, फिर यहीं से ऊपर इसको यहाँ पर ज्वाइन करना है और ऊपर एक स्लीपिंग लाइन बन गया ठ। ठ से ठटेरा, ठ से ठंड, ठ से ठग और ठ से ठेला, ठीक है बच्चों? तो ये आप अपनी हिंदी की बुक में करेंगे, page number fifty seven and page number fifty eight.
उसके बाद आपको अपनी हिंदी की नोटबुक में भी व्यंजन ठ लिखना है। ठ और ठेला, ऐसे ठेला आप बना सकते हैं, ठीक है। और ठ से ठटेरा या ठेला आप ऐसे लिखेंगे, ठीक है। ओके, ठ, ठ से क्या होता है? ठेला। ठ से ठटेरा, ठा से ठंड और ठा से ठग। तो ये सब करेंगे और फिर इसको करके इस वर्क को कंप्लीट करके और मैम को शेयर करेंगे। Okay, so bye bye and take care, have a nice day, God bless you all.